हेलो एवरीवन स्टूडेंट्स आपको chapter thirteen mark of wisdom मैं एक्सप्लेन कर चुकी हूँ। बुक में भी मैं आपको समझा चुकी हूँ और कॉपी वर्क भी मैं आपको इसका करवा चुकी हूँ। I think बच्चों आप लोगों ने कर लिया होगा। चलिए अब एनुअल पोर्शन में एक पोएम और है और उस पोएम का नाम है child's thought poem number fourteen. चलिए आज मैं इसको एक्सप्लेन करती हूँ, ज़रा ध्यान से सुनेंगे। चाइल्ड्स थॉट का मतलब है बच्चों, एक ये एक छोटे बच्चे की कहानी है कि आ, के बारे में पोएम है। इसमें बच्चा सपने देखता है है ना? और वो क्या सपने देख रहा है और कैसे जब वो उठता है सपने में से तो क्या उन सपनों में वो क्या बदलाव देखता है, क्या उसके सपने में आता है और क्या क्या वो सपने को फिर बाद में चेंज होकर देखता है। तो देखते हैं, चलिए आ जाइए ज़रा फर्स्ट लाइन पर। At seven when I go to bed, सात बजे जब मैं बिस्तर पर जाता हूँ, बच्चा भी स्टूडेंट से सात साल का ही है और ये सात बजे ही बिस्तर पे जाता है और सात बजे बिस्तर पर से उठता है मॉर्निंग में। तो देखिए, जब मैं बिस्तर पर जाता हूँ, I find such pictures in my head, तो मैं मेरे दिमाग में कुछ ऐसे दृश्य आते हैं। कौन कौन से दृश्य वो देख रहा है, ये सपने की बात चल रही है। Castles with dragons prowling round, castles बोलते हैं बोलते हैं बच्चों किले को, ठीक है। और ड्रैगन्स जो ये यहाँ पे ये उड़ रहा है पक्षी, ये हो गया आपका ड्रैगन। प्रॉलिंग राउंड, प्रॉलिंग बोलते हैं बच्चों निश्चिंत होकर, बिल्कुल बेफिक्र होकर। तो वो यहाँ पर एक, ये आप पिक्चर में देख रहे होंगे बच्चों, एक किला दिखाया जा रहा है यहाँ पर। इस किले के ऊपर एक ड्रैगन उड़ रहा है, है ना। प्रॉलिंग राउंड, वो बिल्कुल निश्चिंत होकर उड़ रहा है, उसे किसी बात की कोई फिक्र चिंता नहीं है, ठीक है। Gardens where magic fruits are found, और सपने में वो क्या देख रहा है, वो देखता है कि एक मैजिक फ्रूट्स उसे का गार्डन उसे दिखाई दे रहा है। इस सपनों में अब इस फर्स्ट स्टैंजे में वो दो चीज़ देख चुका है। क्या, एक तो वो किला देख रहा है जिस किले के ऊपर एक ड्रैगन निश्चिंत होकर उड़ रहा है, और एक दूसरी चीज़ उसने क्या देखी सपने में, मैजिक फ्रूट्स का गार्डन देखा, ठीक है। अब नेक्स्ट स्टैंजे में देखते हैं वो क्या देख रहा है। Fair ladies prisoned in a tower और lost in an enchanted bower. Fair ladies मतलब सुंदर सुंदर परियां, सुंदर सुंदर परियों को वो एक टॉवर में, जैसे कि यहाँ पे दिखाई जा रही है, ये इस किले के अंदर ही है, है ना। टॉवर, प्रिजन बोलते हैं बच्चों जेल को। वो देख रहा है कि सुंदर जो परियां हैं वो एक जेल में कैद हैं, और lost in an enchanted bower, या फिर वो प्रसन्नता से इधर उधर खो गई हैं, है ना। वाइल गैलेंट हॉर्समैन, और क्या देख रहा है वो सपने में, नेक्स्ट लाइन में देखिए, while gallant horseman ride by streams. Gallant बोलते हैं बच्चों बहादुर को, स्ट्रीम बोलते हैं बच्चों बच्चों नदी को, ठीक है। राइड मतलब घुड़सवारी करना। तो While gallant horseman ride by streams और कुछ बहादुर घोड़ों को, घुड़सवारों को देख रहा है वो, जो कि सवारी करते करते नदी को पार करके आ रहे हैं, ठीक है। That border all this land of his land of dreams. अब बॉर्डर कहते हैं बच्चों के किनारे पे आना है ना, वो बिल्कुल अब लास्ट में, अब ये जो इसका लास्ट वाला सपना है, वो लास्ट सपने में क्या देख रहा है कि लैंड ऑफ ड्रीम्स एक सपनों का देश है। जो अब ये इसने यहाँ पे इस वाले स्टेंजे में दो चीज़ देखी है कि कुछ लेडीज़ हैं, सुंदर परियाँ हैं जो कि एक जेल में कैद हैं, या फिर वो जो लेडीज़ हैं वो प्रसन्नता से इधर उधर घूमते हुए उस कुटिया में, उसमें टॉवर में कहीं खो गई हैं, ठीक है। अब जरा नेक्स्ट स्टेंजे को देखते हैं। Stanza number three, I find, मैंने पाया, मैं पाता हूँ क्या। अब यहाँ पे ये जो पोएट कह रहा है, ये रॉबर्ट लुइस स्टीवसन क्या कह रहा है, ये कह रहा है I find so clearly in my head, मैंने बिल्कुल साफ साफ अपने मस्तिष्क में देखा, अपने दिमाग से देखा, सपने में देखा। At seven when I go to bed, जब सात बजे मैं बिस्तर पर जाता हूँ, एंड एट सेवन और सात ही बजे, when I wake again, जब मैं दोबारा फिर से उठता हूँ, the magic land I seek in vain, जो उस मैजिक लैंड पर मैंने देखा, आई सीक मैंने देखा, इन वेन वो सब बेकार रहा, क्योंकि सपने में जो उसने ये सब चीज़ें देखी थी, किले के ऊपर उड़ते हुए उसने ड्रैगन देखा था जो कि निश्चिंत होकर घूम रहे थे, कुछ उसने मैजिक फ्रूट्स देखे थे एक बार गार्डन में, कुछ उसने आ, एक प्रिजन में, जेल में कैद हुई हुई सुंदर सुंदर परियां देखी थी, कुछ इधर उधर प्रसन्नता से घूम रही थी, है ना, और कुछ बहादुर हॉर्समैन देखे थे उसने जो कि नदी को पार करते हुए उधर आ रहे थे। तो ये सब बातें उसने जो देखी थी वो सब बेकार रही। क्यों? क्योंकि अब वो सात बजे सुबह उठ चुका था, उसका सपना टूट गया था। अब देखते हैं नेक्स्ट स्टेंजे में क्या कह रहे हैं, जरा पेज टर्न कर लीजिए, यहाँ पर आ जाइए अब फोर्थ स्टेंजे पर। A chair stands where the castle frowned. अब जहाँ पर उसने किले को देखा था, कैसल को देखा था, वहाँ पर उसने क्या पाया? ए चेयर स्टैंड्स, कि एक चेयर खड़ी हुई है, एक चेयर है, ठीक है। The carpet hides the garden ground, और जहाँ पर उसने, जिस ग्राउंड में उसने गार्डन को देखा था, उस ग्राउंड में एक कारपेट बिछा हुआ है, कारपेट ने उस उस गार्डन को ढक लिया है, हाइड मीन्स छिपा लिया है। कारपेट कहते हैं बच्चों कालीन को। जैसे हम सो रहे हैं, हम हमने सपना आ, हमारा सपना टूटा, हमने सपना सपने में से जगे तो हमने देखा कि हमें अपना कमरा दिखाई देता है ना जहाँ पे हम सो रहे होते हैं, तो और कमरे में बहुत लोगों के यहाँ कारपेट वगैरह बिछे होते हैं, तो उसको लगा कि उस मैजिक फ्रूट्स की जगह, उस गार्डन की जगह कारपेट बिछा हुआ है, ठीक है। No fairies trip across the floor, और कोई भी परी उसे वहाँ पर उस फ्लोर पर दिखाई नहीं दी, क्योंकि उसे वहाँ पे परी भी दिखाई दे रही थी, है ना, फेयर लेडीज़ दिखाई दे रही थी, जैसे कि मैंने आपको सेकंड स्टेंजे में बताया था। तो अब जब उसका सपना टूट चुका है तो उसने वहाँ पर किसी भी परी को नहीं देखा। Boots and not horseman flank the door, उसने कोई बूट वहाँ पर नहीं देखे, कोई हॉर्समैन, कोई घुड़सवार को नहीं देखा। फ्लैंक the door, इधर उधर उसने चारों तरफ दिशा में देखा तो उसे उस दरवाजे पर कोई भी दिखाई नहीं दिया। अब यहाँ पर बच्चों मैं आपको लास्ट स्टेंजा बता दूँ। And where the blue streams rippling ran is now a bath and water can. और जहाँ पर उसे वो नदियाँ दिखाई दे रही थी, जहाँ पर इसमें की तरंगें उठ रही थी, अब उसे वहाँ पर केवल एक बाथिंग और वाटर कैन वगैरह दिखाई दे रही थी। किसको? पोएट को, रॉबर्ट लुइस स्टीवसन को, ठीक है। I seek the magic land in vain at seven when I wake again. जब मैंने, मैं सुबह सात बजे उठा, जगा, तो मैंने देखा कि जो मेरा सपना था मैजिक लैंड का, ये सब बिल्कुल बेकार था। मुझे वहाँ पर वो कुछ दिखाई नहीं दिया जो कि मैंने सपने में देखा था। तो बच्चों ये एक छोटी सी पोएम है, सपने के बारे में है और आपने रियलिटी में भी देखा होगा बच्चों कि जो जो चीज़ हम सपने में देखते हैं तो ऑलमोस्ट वो हमें मिलती नहीं है, है ना? कि हमने, हम सपने में देख रहे हैं कि हम फ़ौरन घुमाए, हमने सपने में ये देखा, हमने वो देखा, तो हम जब उठ के देखते हैं तो हमें बड़ा आश्चर्य होता है कि ये तो सपना था, ये तो कोई भी रियलिटी नहीं थी, है ना? तो अब बच्चों ये पोएम तो ख़त्म हो गई है। अब मैं आपको इसकी बुक वर्क करा दूँ। इसकी बुक वर्क में हमें ए और डी एक्सरसाइज करनी है। चलिए पहले ए एक्सरसाइज में देखते हैं क्या पूछ रहे हैं। Read the poem and fill in the blanks with the correct words. देखिए हमें यहाँ पर पोएम हमने पढ़ ली और अब हमें फिल इन द ब्लैंक्स को फिल करना है। The poem is about a child who is dash years old. वो जो पोएम है ये चाइल्ड थॉट, ये आ, कितने साल के बच्चे के बारे में है बच्चों? सेवन ईयर ओल्ड के, ठीक है। तो यहाँ पर हमने सेवन को फिल कर दिया। Number two, dash fruits are found in the gardens. Garden में कैसे फ्रूट फ्रूट्स दिखाई दिए थे उसे बच्चों अपने ड्रीम में? मैजिक फ्रूट्स, है ना। तो यहाँ पर आ गया magic. Number three, the land of dreams is bordered by. Bordered मतलब सबसे लास्ट में उसके सपनों में क्या चीज़ दिखाई दी थी उसे? स्ट्रीम्स, उसे नदियाँ दिखाई दी थी, जिस नदी को पार करके हॉर्समैन, बहादुर हॉर्समैन वहाँ पर आ रहे थे, है ना। सबसे लास्ट में उसे दिखाई दिया। बॉर्डर मीन्स यहाँ पर किनारे पर सबसे लास्ट में उसे क्या चीज़ दिखाई दी। Number four, a dash takes place the of the castle when the childs wake up. जब वो बच्चा जगा, जब पोएट जगा, तो उसने उस कैसल के प्लेस पर, उस किले के प्लेस पर किस चीज़ को पाया था? सबसे पहले चेयर को पाया था, है ना। चेयर टेक्स प्लेस। तो बच्चों ये फिल इन the blanks मैंने आपको कराए। इसके बाद इसके बाद बच्चों चलिए ज़रा हम आपको क्या करा दें। इसके एक्सरसाइज नंबर डी है यहाँ पर। एक्सरसाइज डी में हमें बच्चों यहाँ पर राइमिंग वर्ड्स करने हैं। राइमिंग वर्ड्स बच्चों मैं आपको I think पहले भी समझा चुकी हूँ कि उनके लास्ट की वर्डिंग सेम होनी चाहिए। मतलब वर्ड्स तो जैसे रेन, वेन, गेन, है ना, ऐसे मतलब लास्ट में जो उसकी साउंड होती है वो सेम होनी चाहिए। जैसे रेन का बच्चों यहाँ पर ये आप देखेंगे, इसमें समझ में आ जाएगा आपको डी वाले एक्सरसाइज में। Find the two rhyming words for each word from the poem above. देखिए जो हमने पोएम पढ़ी, ठीक है, इस पोएम में हमें ऑलमोस्ट ये राइमिंग वर्ड्स मिले हैं, ठीक है। देखिए जैसे रेन, रेन हम, रेन तो हमने पोएम में नहीं पढ़ा बट when पढ़ा है, तो रेन का वेन और अगेन या गेन भी हो सकता है। नंबर टू सराउंड, सराउंड तो हमने पोएम में नहीं पढ़ा बच्चों, लेकिन राउंड पढ़ा है, ठीक है। और राउंड और एक हो गया इसमें rhyming word found. Number three sad, sad हमने नहीं पढ़ा लेकिन हेड और बेड पढ़ा है, ठीक है। तो सैड का हो गया हेड और bed. Number four hound, hound का होता है बच्चों राउंड और फाउंड, राउंड हमने पढ़ा है यहाँ पर, है ना। नंबर फाइव स्कोर, स्कोर का बच्चों हमने स्कोर वर्ड तो नहीं पढ़ा लेकिन फ्लोर पढ़ा है, फ्लोर और डोर भी पढ़ा है, ठीक है। तो ये राइमिंग वर्ड्स हैं। टीम, टीम हमने नहीं पढ़ा लेकिन स्ट्रीम और ड्रीम दोनों वर्ड हमने पढ़े हैं। तो I think बच्चों आपको राइमिंग वर्ड्स भी समझ में आ गए होंगे। और इसके बाद मैं आपको नेक्स्ट टर्न पर इसका कॉपी वर्क कराऊंगी। ज-, जो बच्चे पोएम को बार-बार पढ़ेंगे, ब-, समझेंगे, उनको समझ में आ जाएगी। बच्चों आपको हिंदी के वर्ड मीनिंग भी बुक में लिखने होते हैं। अभी जो आपकी बुक्स वगैरह चेकिंग के लिए आई हैं, मैंने देखा, इस बात को नोट डाउन किया, एक बच्चे ने भी किसी भी बुक पर, चाहे वो English Reader हो, ग्रामर हो, कोई भी, अ, लिखा हुआ नहीं है। जैसे मैं आपको हर पोएम में, हर चैप्टर में बताती हूँ कि आपको वर्ड मीनिंग लिखने हैं जिससे कि आपको पढ़ने में ईजी हो जाए, लेकिन बच्चों किसी भी बच्चे ने नहीं लिखा हुआ है, केवल एक आध ही स्टूडेंट है जिन्होंने मेरी बात को फॉलो किया है ना। तो I think आपको सभी को अब मेरी बात को फॉलो करते हुए सभी वर्ड मीनिंग्स लिखने हैं, बुक वर्क फिल करना है और उसके बाद नेक्स्ट राउंड पर कॉपी वर्क करेंगे। Okay students, thank you and have a nice day.